प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आपको हमारी चैनल पर तो दोस्तो आज की सिरु में मैं आपको एक बहुत ही शांदार प्रोजेक्ट बना के दिखाऊंगा और इसको आप स्पेशली साइंस एक्जिवेशन के लिए भी बना सकते है तो इस प्रोजेक्ट में ऐसा होगा कि हम घर बैटे-बैटे किसी भी एप्लाइंस या फिर किसी भी मेशिन को सिंप्ली एक कॉल के मदद से हम इसको ऑपरेट या फिर ओन कर सकते हैं वह एक अग्रिकल्चरल वाटर पाम्प हो सकता है या फिर कोई सा भी ऐसा मेशन जो हमारे घर से बहुत दूर है और यह फिर प्रोजेक्ट besp一次 pareil farmers logo के लिए होता है जो farmers उनके घर बैटे-बैटे simply बीना आग्रिकल्चरल फिल में जाए हुए अपने वाटर पम्प को ओन या फिर ऑफ कर पाएंगे या फिर उन फिर उन फरमार के लिए जिनके अग्रिकल्चरल फिल उनके घर से बहुत ही दूर हो आप इसको ओफलाइन मार्केट से 20 रुपय में खरीच सकते हैं और फिर आपको चाहिए होगा एक NPN ट्रंजिस्टर BC547 आप कोई दूसरा भी NPN ट्रंजिस्टर ले सकते हैं और फिर मैंने यहाँ पर लिया है एक फिचर्ड फोन आप यहाँ पर कोई स्मार्टफोन का भी यूस कर सकते हैं तो इस मोबाइल का कीपेट का जो लाइट होता है यहाँ पर मैंने दो वायर्स पॉजिटिव और निगेटिव इन दोनों LED के साथ कनेक्ट कर दिया है आप यहाँ पर इसकी जो वाइब्रेशन मोटर होती है वहाँ पर भी लगा सकते है तो जब भी हम इस फोन में कॉल करेंगे तो जो कीपेट का लाइट है वो ओन हो जाएगा उसके साथ हम एक ट्रांजिस्टर लगा देंगे जो की इस वाल्टेज को एम्प्लिफाई करके रिले में सेंड करेगा और रिले हमारा कोई भी एप्लाइंस या फिर जो भी मेशन से इसको ऑपरेट करेगा तो इस प्रोजेक में एक लिमीटेशन भी है हमें इस मोबाल के अंदर जो भी नंबर से इन सारे नंबर को ब्लॉक करके रख देना है या फिर कोई भी मेशेज या फिर कॉल्स नहीं आना चाहिए सिबाए हमारे कॉल का जिस कॉल्से हम मेशन को चालू करेंगे या फिर को एंदि या मरुण नज celular होता है पॉजिटीव निगेटिउव उसमें लिखा हो रहता है बमें पॉजिटिव को यहां पर लगा दें理 क्ह杯 नजया लगा में इस Спीनकर देंग और इस को हमें लगा देना है पॉजिटीव इसमें लगा निएकर निगे उसमेश में लगेग एक यह होता है और यह इस साइड वाली होता है तो हमें कोई साभी कॉयल पीन पेस को इस तरह से लगा देना है मैं आपको सरकीट डियाग्राम भी वीडियो के डेस्क्रिप्शन में दूंगा अगर आपको कोई प्रॉब्लेम होता हो तो जितने टाइम तक यह LED ग्लो करेगा उ इसकी जो टाइमिंग है उसको आप कम यह अफिक ज्यादा कर सकते हैं यहाँ पर 20 सेकेंड इसको में 20 सेकंड तो मैं इसको फूब्लि 20 सेकेंड पर सेट कर देता हूँ तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें कितना वोल्ट का आउटपुट हमें देखने को मिलता है तो जैसे कि आप देख सकते हैं 2.84 तो इसकी मदद से तो हम अभी रिले को अपरेट नहीं कर पाएंगे इसलिए हम यहाँ पर ट्रांजिस्टर का यूज करेंगे जो इसको 2.84 को मिनिमम फाइव या फिर उससे उस वोल्ट से ज्यादा इसको एम्प्लिफाइ करके रिले में सेंड करेगा तो मैं आपको यह वाली LED को ओन करके दिखाऊंगा एक कॉल की मदद से तो जैसे कि मैंने आपको दिखाया था इसकी जो light का टाइमिंग है वो maximum 30 seconds टक था इसका मतलब मेशिन जो है वो कॉल के साथ ओन हो जाता और 30 seconds कॉम्प्लिट होने के बाद ये मेशिन आपको अटमेटिक ओफ हो जाएगा और next video में मैं आपको मना के दिखाऊंगा कि जब हम कॉल करेंगे तो चालू होगा और जितनी टाइम तक हमें इसको चलाना है उतनी टाइम तक ये मतलब ऐसे simply रहेगा और जब हम इसको off करना है तो हम दुबारा कॉल करेंगे और machine off हो जाएगा तो यहाँ पर सारी connections complete हो चुका है और सब कुछ हमने आपके सामने clear रख दिया है तो यहाँ पर जो positive और negative निकल के आ रहे LED का तो यह positive जो है वो directly connect हुआ है transistor के middle वाले pin के साथ यहाँ पर और इसका जो negative वे वो गया है transistor के last pin यानि की emitter pin के साथ यहाँ पर और यह है बाराबोल के battery इसका जो negative है इसको भी हमने यहाँ पर connect किया है transistor के last pin के साथ और इसका जो positive wire है उसको हमने relay के यहाँ पर coil pin के साथ connect कर दिया है और फिर हमने यहाँ पर एक और battery लिया है इसका जो negative है वो हमने connect किया है LED के negative के साथ और इसका जो positive है इसको हमने यहाँ पर relay के common pin के साथ attach किया हुआ है और LED का जो positive है इसको हमने इस pin पे जो कि है normally open pin यहाँ पर हमने इसको connect किया हुआ है तो अभी अगर हम इसमें call करेंगे तो यहाँ से जो 2.84 something voltage output निकल रहा था वो relay इसको amplify करके sorry transistor इसको amplify करेगा और relay में send करेगा और जब रिले में send होगा तो relay activate हो जाएगा और जो भी हम appliance यहाँ पर लगाएंगे जैसे कि मैंने यहाँ पर simply बालब और battery लगा कि आपको दिखाया है तो आप यहाँ पर water pump लगा सकते हो, motor लगा सकते हो, fan light कुछ भी आप यहाँ पर लगा सकते हो चोली आप इसका एक बार testing ले लेते है तो इस mobile के अंदर अभी एक sim card लगया हुआ है और इसका number मेरे इस mobile phone में है अभी में इस number को यहाँ से dial करता हूँ, यह वाली number है इसको में, तो आप यहाँ पर देखना कि automatically call जाएगा, मैं इस phone को यहाँ पर रख देता हूँ आप देख सकते हैं, light on हो चुका है, और अगर आप call को cut कर देते हैं, तो भी light on रहेगा 20 seconds तक, क्योंकि यहाँ पर एक timing लगया हुआ था, इस LED पर 20 seconds तक यह light on रहेगा तो अभी आप देख सकते हैं, light off हो चुका है तो चलिए फिट से एक बार इसका एक testing लेते हैं, तो यहाँ पर calling जा रही है, तो आप देख सकते हैं, light on हो चुका है, यहाँ पर यहाँ पर ring गोरिया, अगर मैं इसको cut कर देता हूँ, तो भी light on रहेगा 20 seconds तक, तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, अगर आप चाते हैं कि मैं इसकी उपर एक और वीडियो बनाओ, जिसमें हम किसी भी appliances को एक दो गंटे के लिए, for example, कोई water pump होगे, इसको हम में on करके रखना है, long time के लिए, अगर आप चाते हो कि मैं इसके उपर वीडियो बनाओ, तो आप मुझे comment box में ज़रूर बतना, और अगर आपको कुछ भी सीखने को मिलता है, तो इस channel को subscribe करके, bell icon को ज़रूर प्रेस कर लेना, धनियाबाद,